कि हलो एवरीवन वैल्गम तो चैनल प्रभावी कॉंपिटिशन अब आज के स्टुडिय में बात करेंगे पॉलिटी के नेक्स्ट टॉपिक के बारे में चलिए स्टार्ट करते हैं तो अज का हमारा टॉपिक है कि अगर हमें कोई चेंज लाना है ठीक है उसके लिए क्या हो कि और कोई चेंज कर रही हैं कोई उसमेंड़मेंट ला रहे है तो उसको किया बोलते हैं कॉन्सेटेशनलमेंट घ्यक है तो फस्ट कुशन है वाट इस टम्रेण भी इस चैंज इन कॉंसे आर्टिकल के अंदर पार्लेमेंट को यह पावर मिला हुआ कि वह कॉंसे पार्ट में दिया हुआ है तो यह पार्ट 20 में लिखा हुआ है और अर्टिकल 368 इन विच जज्जमेंट कोट रूल डाट पार्लेमेंट के नौट अमेंड दोस प्रोविजन्स विच फॉर्म पार्ट ऑप बेसिक इस्टुक्टर ऑप दे कॉंसे जज्जमेंट में ने सुप्रीम कोट नहीं यह का कि हम अब यह को सकते हैं लेकिन उसके बैसिक इस्टुक् पार्लेमेंट को बताया गया तो यह two types का अमेंडमेंट को विच काइंड विच कांङड उप बीस मच्ट पास्ट बाइ इस हाउस बावसे ऌब बाटियू है तो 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 कान उपन से पनिए के बील आधा है वह किस कि इसस्टुक्ट में को भूण में हृँम स्था के बागि students होता है और यह constitutional amendment bills के regarding which is बोला गया है next under article 368 of the Indian constitution the constitutional bill can be initiated where तो अगर article 368 के अंदर किसी को भी एक special power नहीं मिलावा ठीक है वो amendment bill किसे भी house में आ सकता है चाहे वो लोग समाम है चाहे वो राजे समाम है under article 368 of the Indian constitution what majority of a house is required for amending constitution and through special majority अगर special majority के अंडर constitution को amend करना हो तो हमें किस तरी का क्या majority चाहिए होगा तो two three of the majority of that house present and voting ठीक है next how many provisions of the Indian constitution can be amended by a simple majority तो कितने provisions हैं जिसको हम लोग बस simple majority से ही amend कर सकते हैं तो वो nine provisions है with supreme court judgment states that the fundamental rights and active principle of state policies are complimentary and this balance cannot be amended by the parliament तो ये कौन से case में supreme court ने कहा था कि जो fundamental rights है ठीक है और as well as DPSP दुनों complimentary ये दुनों को दुनों के साथ balance करके चलाना है हम एक के वज़े से दूसरे कॉमेंट नहीं कर सकते हैं ये बुला था मिनर्वा मिल्स केस 1980 में in which judgment supreme court stated that the dietary cannot be ceded except by constitutional amendment act तो कौन से जज़्मेंट में बूला कि हम dietary को ना दे सकते हैं न ले सकते हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं ये बेरुबारी केस 1960 में हुआ था ठीक है नेक्स्ट टॉपिक हमारा मेजर constitutional amendment अब तक में इंपोरेंट constitutional amendment एक्ट से उसके बारे में है first what was the subject matter of first constitutional amendment act तो पहला जो constitutional amendment हुआ था 1951 में ठीक है ये हुआ ही क्यों था empowered the states to make the advancement if socially and economically backward classes तो socially एकनोमिकली बैकवार classes उसको uplift करने के लिए इसमें रूल्स लाए गया थे विच अमेंडमेंट एक्ट आड़ेड 9th schedule to Indian constitution तो पहले हम जानते हैं कि जब constitution बना था हुष्ट है में तो कौन से मतलब कौन सेमेंटमेंट एक के तुरू क्या हुआ कि सिक्कीम एक फुल फ्लेश स्टेट बन गया हमारे यून ऑफ इंडिया का तो 236th Amendment Act के तुरू ऐचा हुआ विच अमेंडमेंट एक्ट आड़ेड तो प्रोपर्टी फॉम जानते कि पहले सेवन फंडमेंटल राइट थे इंक्लूदिंग राइट तो प्रोपर्टी ठीक है लेकिन राइट तो प्रोपर्टी को से थे लाइटा अब लीगल राइट कर दिया गया था कॉंसे अमेंडमेंट में किया गया था 44 से अमेंडमेंट 1078 में इसे कोई परषन एक्स है वो वहाई पार्टी से जीद कर देता है लेकिन फिर बाद मेंवों जैट पार्टी को जोजवाइन कर लेता है तो इसी कोम लोगों क्या बोलते हैं एंडी डिफ्रेक्शन लाहा ना यह क्या किया था 53 अमेंट मेंट एक्ट के तुरू अज्टीए तो इस दा ओट्रीट अच्ट पॉब्लिश इन हिंदी ठीक है तो कौन्से अमेंट मेंट के तुरू यह बोला गया पहले जो वोटिंग थी वो 21 यह थी लेकिन अब उसको रिदूस करके 18 कर दिया गया यह कब क्या गया 61 अमेंट एक 1989 में विच अमेंडमेंट ऑप दे इंडियन कोंटिशन कंवर्ट ऑप डेली इंटू नेशनल केपिटल रीजन ऑफ इंडिया तो पहले से कैसा से डेली एक यूने डेटरी था ठीक है लेकिन अब क्या भी वो नेशनल केपिटल रीजन एंसी आर डेली बोलता है ना यह अब बहु इड़ेट कंशिशनल स्टेटस तुद पंचायद तो पंचायद को कंसे अमेंडमेंट के थ्रू मिला तो 73 अमेंडमेंट एक 1993 के तुरू 74 अमेंडमेंट एक एड़ेट के तुरू कौन सा प्रोविजन हमारे कंस्टिशन में एड किया गया तो सेटिंग आप और एक उसकी लिए भी एक एक बाडी के रट दिया गया ठीक है तो यहां पर दिया हुआ है डिफेंट डिफेंट अमेंडमेंट सेक है और क्यों हुआ था तो पहला था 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 तीन तमर्मेंट एक तो यह नागालेंड को स्टेट का दर्जा मिल गया था एक रीडिवी डैफिन त हथ़से ना गेना हमारे स्प्याहींन फॉटे भी रिविव के लिए दे सकती है लेकिन यौश मेरा कंशाश करति करने के लिएक सकते हैं घृत शेयर कावार को करने के लिए Hemandment noises सेकुलर के लावा सोसलिलिस्ट औरिंटीटी वड़ को भी युस किया गा paw, उसके लाव फ़नामेंटल ड्यूटिश को भी इसकी अंट के त्रू इंट्रोडिस के आ गया। फर्टीफॉफ एमेंडमेंट एक 1978 जो की हुआ था क्यों इसका रिजन था एबॉलिशन आफ राइट तो परपर्टी ऐस फंडमेंटल राइट्स इसी एक्ट के थूप कि त्रूपके आवा कि जो हमान राइट तो परपर्टी फंडमेंटल राइट हुआ करता था उसको लीग लिए ट्रैबॉनेल इसका बना दिया गया तकि यहां पर जाएं क्योंकि हमारे यहां को काफिया जज्मेंट देने होता है ना काफिया दा बौझ रोड पे तो डिशिजिजिन जल्दी हो पाई इसका ट्राइबॉनेल्स का एक्सेप्ट करता हैं 83 अमेंट एक्ट 2000 नो रिजर्वेशन फॉर स्रीडियल कास्ट इन पंचायत इन अरुनाचल प्रदेश तो इसके एकॉडिंग के आवा कि अरुनाचल प्रदेश में सेडियल कास्ट को पंचायत एक्षाल में कोई भी रिजर्वेशन नहीं मिलेगा फिर 99th Amendment Act Formation of National Reduction Appointment Commission 100th Amendment Act 2015 Exchange of certain incleve territories with Bangaladesh and Confinement of theтакиation Chief Rights Restorant of Inclave Consequent to signing of Land Boundary Agreement Treaty between India नंगलादेश तो इस साइड में ने ले लिया और इस में के आवा कि जो इस साइड के लोग थे उनको बंगलादिस की स्रेडियन से प्रोवाइड की गई और इधर वाले लोगों को यहां पर इंडा की स्रेडियन से भी प्रोवाइड की गई यह 100 अमेंडमेंट एक्ट 2015 में हुआता है सब फिर 101 वह अमेंडमेंट एक्ट जो की जिसके जिसके तहती क्या GST को में आपको ध्यान रखना एक सोठाइड अमेंडमेंट एक्ट इसमें ग्यादा कि मैं सब्सक्राइब एक्ट एक्ट परसेड़ेशन पर इकोनुमिक्ली वीकर सेक्षण में अब जो ऑग्रएष का प्रोविजन ए ठीक है इसकी का इसे जिसकी जो काफी एक्टेंड कर दिया ह और एंगलो इंडियन्स की सीट से ना वो लोग समय में उसको रिमूब कर दिया गया ठीक है उसको वह किसकी जगाब चाहिए उसके पर फिर से और बढ़ जाएगी वह एससी के लिए एक सोपाचमा अमेंड में टेक 2021 में जगवा था इसके एकॉर्डिंग तो इस्टोर इस्टेट्स पावर तु मेंग दियर ओन ओबीसी लिस्ट एनुलिंग सुप्रीम कोट जज्मेंट ऑफ एलेवंट में तुर्ट इसके एकॉर्डिंग पर्लेमेंट ने क्या बोला कि कौनसे अमेंड में सुप्रीम कोट ने ये कहा था कि पार्लेमेंट जो है वो हमारे फंडामेंटल राइट्स कॉमेंट नहीं कर सकती है यह गोलकनाथ के पर्सेल स्टेट और पंजाब वाले में कहा वादा ऐसा ठीक है फिर विच अमेंडमेंट अप दे इंडिन कोंसे इंसर साल तक के बच्चों को मतलब एक पर्टिक्लर एजुकेशन में लेगा ठीक है विच अब फॉलिंग अमेंडमेंट ऑफ दे इंडिन कोंसे इस्टेट्स के या फिर जो भी पार्लेमेंट के जितने भी मेंबर से ठीक है उसमें मिनिस्टर का नंबर जो है वो मेंबर्स के उपर से डैली के लिए तो 10% ही है बस ठीक है ऐसे कि डैली में 70 स्टेट लेसलेट असमली का सीट है वह में बस साथ मिनिस्टर रह सकते है ठीक ना यह 91 अमेंडमेंट एक्ट तुछरेंट 3 के एकॉर्डिंग बोला गया था विच अमेंडमेंट एक्ट ऑप दे इंडिन कॉं कॉंटिशेशन में नाइंटीट एक्ट के थ्रूँ ठीक है नेक्स्ट हमारा विच अमेंडमेंट ऑप दे इंडिन कॉंटिशेशन एड़ेट तर्म कोपरेटिव साइटी तो आइंटीन वन क्लॉस सी तो कौन से अमेंडमेंट एक्ट के थ्रूँ क्या हुआ कि को मतलब एड मतलब कॉलेजियम सिस्टम के एकॉडिंग जिजज का अपॉइंटमेंट होता है लेकिन इसके लिए एक नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमिशन का इस्टाबिश्मेंट का लिए बिल लाया गया है वो कॉंसे अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू नाइंटी एट्ट मतलब एकोनोमिकले वीकर सेक्शन से तो उनको भी रिजर्वेशन मिलेगा टैन पर्शन ठीक है तो आई होप आपको समय माला होगा ठीक हम लोग नेक्स टुडियो में करेंगे पालिटिकल थ्योरीज एंड बेसिक कॉंसेप्स के बार में तो थैंकी सो मच एंड हाव नाइस कि एंड है कि य利ो अजय भी तो आखेशन शार चार बार उसती ने होजे एंड है तो आई हम एंड है झाहाँ वाला है कि एंड है झाहा झाहाँ है तो आई है ने ह।ँयाँ जिए है थैक्स टूलिए क्या